Hello friends, welcome to my kitchen TheVegHouse. आज हम बनाएंगे meethi sev जो बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत ही कम ingredients में बन जाती है। तो meethi sev बनाने के लिए मैंने ली है बारीक वाली sev, जो एक पैकेट लिया है, 140 ग्राम है। और जितनी हमने sev ली है उतनी हमको चीनी लेनी है। तो चीनी भी मैंने 140 ग्राम ली है और 100 ग्राम ghee लेना है। तो आइए अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो कढ़ाई गरम करने के लिए रख दी है और एक तरफ पानी बॉईल करने के लिए रखना है, जो मैंने 1.5 glass पानी लिया है। हम पानी डाल के sev बनाएंगे। तो अभी ghee ऐड कर देंगे, ghee अच्छे से गर्म हो जाएगा, फिर हम sev को सेक लेंगे। तो अभी ghee गर्म हो गया है और sev को मैंने टुकड़े कर लिए हैं। तो अभी sev को हल्का ब्राउन सेक लेंगे। ये बहुत ही जल्दी सीख जाती है, तो हमको सेकते टाइम ध्यान रखना है क्योंकि ये बहुत ही बारीक है तो बहुत ही जल्दी सीख जाती है। तो ज़्यादा नहीं सीख जाए उसका ध्यान रखना है। आप देख सकते हो ब्राउन कलर हो गया है, बहुत अच्छे से सीख गए। तो अब हम बॉईल किया हुआ पानी ऐड कर लेंगे। पूरा पानी अच्छे से घुल जाए, मिक्स हो जाए, उसके बाद हम चीनी ऐड कर देंगे। तो अभी पूरा पानी मिक्स हो गया है। अब गैस कम करके हम चीनी ऐड कर लेंगे। आप इसमें elaichi powder भी डाल सकते हो, ड्राई फ्रूट भी मिक्स कर सकते हो। मैंने प्लेन बनाई है। तो अभी ये चीनी भी मिक्स हो गई है, बहुत अच्छा कलर आया है, sev बन के रेडी है। अब हम सर्विंग के लिए निकाल लेते हैं। तो अभी सर्विंग के लिए निकाल ली। आप देख सकते हो बहुत ही जल्दी sev बन गई है और बहुत ही अच्छी बनी है। आप घर पे ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपकी ये sev कैसी बनी। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.